लगा दे तो दूसरी बोली इतने गोरे हैं कुंद इंदू चंद्रमा के संख और कपूर ऐसा करपूर गोर शीव से गोरा कोई नहीं से और कहते हैं कि गले में जो जहर है ने उसकी श्यामता ऐसे लगती है कोई डिठोना लगा दिया इनको नजर लग नहीं सकती है ऐसे बड़ा आनंद हो रहा अब नाई और ब्रामन आ गए संकर जी के पाद नाई ब्रामन अपना अपना नेग मांगने लागे नाई आए ब्रामन आए दुलहे राजा हमारा नेग दो संकर जी बोले आपका नेग क्या होता सो बताओ बोले जो चीज दुलहे को सबसे प्रिय होती है वो हमको देते हैं संकर जी बोले किसी को काला नाग किसी को भी छू देने लागे और जो देने लागे तो सब भागे जो बोले दुलहा तो सुन्दर हो गया लेकिन सुभावतो अब संकर जी मंडप में आए हैं बड़ा दिव्य मंडप बनाए सिंगासन ते साथ सुवा परमिन जाही बीरंची बनावा आजी पैर्खेशिव भी परन सिरनाई पृदय सुमिरी निज्य प्रभूरा घुराई दिव्य सिंगासन लेखो ध्यान देने की चीज़ है दो सब्द हम लोग बोलचाल में बोलते हैं दिव्य और भव्य हमको मंदिर भव्य बनाना है विराट बनाना है लेकिन भगवान को दिव्य प्रसन है क्यों भगवान दिव्यता से प्रसन होते है पसंद है भगवान को दिव्यता दिव्य में देवक्प है और भव्य में अभिमान है हम भव्यतों बनाते हैं सोने का सिंगासन बनाएंगे यह करेंगे लेकिन भगवान को दिव्य चीजी दिव्य होने चाहिए बड़ा दिव्य सिंगासन उसमें ऐसा लगता ब्रह्मा जी ने बनाया है संकर जी ब्राम्मनों को नमस्कार करके हिर्दय में अपने भगवान रगुनाथ जी का ध्यान करके बैठे हैं पारवती जी का सक्षियों ने श्रिंगार सजाया चबी खानी मातु भवानी कौन वरणन कर सकता है और बेटे को पुत्र को मा के स्रिंगार के वरणन का अधिकार नहीं तुलसिदास जी बहुत मर्यादा से चबी खानी मातु भवानी कह करके आगे वरणन नहीं करता है सब चीज का वर्णन किया गोश्वामी जी ने लेकिन सीता जी के स्रिंगार का और पार्वती जी के स्रिंगार का वर्णन नहीं किया मर्यादा से कुछ बातें कह दी और अब आई है देवताओं ने दूर से देखा पार्वती जी को पुल्सिदाशी कहते हैं जग दंबीका अजी जानि भव भामा जग दंबीका जग दंबीका जानि भव भामा सूरन मन ही मान कीन प्रणामा दूर से देवताओं ने देखा पारवती जी पधार रहिए मन ही मन सब देवताओं ने प्रणाम किया है और पारवती जी बड़ी मरियादा से मंदप में आती है लज्जा के मारें पलकें जुती है पती के चरणों के दर्सन करना चाहती है लेकिन इतने लोग बैठें नजर उठाएं कैसे सरीर में संकोच है मन में प्रेम है देखो भाई आजकल की फैसन कुछ कहती है कि सरम मत करो पड़ी लिखी बेहन बेटियां कहती है जो करे सरम उसके फुटे करम यहां तक कहते हैं लो लेकिन लज्जा इतने बुरी चीज नहीं है यदि बुरी चीज होती तो मारकंडे रिशी उनके बारे में क्या कहना साथ दुरुगा सब्त सती में पांच में अध्याई में जब देवी की स्थूती देवता करते हैं तब वो कहते हैं यादेवी सर्वभूतेशू लज्जा रूपेड संस्थिता नमस्तस्याई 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 नमो लवभू लज्जा रूप बताया है क्यों लेक एक बार नहीं यास्रीस्वयम् सुकृतिनाम भवनेस्वलक्ष्मी पापात्मनाम कृतधियाम्रिदये सुवध्धी स्रद्धा सताम कुलजने प्रभवस्यलज्या लज्जा बहुत अब कहें लज्जा की क्या वश्यक्ता है तो ठीक से समझिए इसके आगे के सुलक में क्या लिखा है उसको समझने से बात समझ में आएगी या देभी सरव भूते सू सांति रूपेण संस्थिता शांती लज्जा से इस सांती मिलती है आज समाज जितना जितना निरलज्य हुआ है उतना उतना असान्त हुआ कभी आपने सोचा हमारी असान्ती का कारण निरलज़ता तो ने केवल घूंगट की बात नहीं है मैं तो अभी बोला नवरातर में कि बैठने में लज्जा हो किस तरीके से बैठे हम समाज में बैठें तो कैसे बैठने है चलने में साब लज्जा वाना हर उसको बोलेगा तो कोई कहते हैं नहीं है यहाल की बात बोले सरम को नहीं है यहाल को काम करें सरम को कुलीन परिवार के लोग लज्जा होते हैं लेकिन लज्जा जिसमें नहीं है उसको सांती नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी अब ये सास्त्रों की बात है अजमा कर देख ले ठीक कहा हरियाना के कभी ने बहले बेहिमानी का ब्रिक्स बुरा से जाकर देख ले और उसके फल कड़वे होते चाहे खाकर देख ले करके देख लो सरम छोड़ करके तोड़ करके देख लो तुम असान्त नहों हो जाओ तो सिस्टम है भी विविका भी हमारे सराप पीने को मना किया सास्तर ने क्यों सराप पीने से लज्जा नश्ट हो थी सब से पहले भी विविका नंजी ने किया इस बात लग्जा नश्ट होगी तो सांती नश्ट होगी सांती नश्ट होगी तो धर्म कर्म सब नश्ट होगी असांत आदमी अब हमारा चित असांत हों कथा कर पाएंगे आपका चित असांत हो जाए तो आप इतनी देर बैठ पाएंगे कोई काम असानता आदमी नहीं कर सकता इसलिए लग्जा जरूरी है जरूरी पारवती जी जगत की मास हमारी मास सिखा रही है जगदंबा सिखा रही है हम लोग उसको वो कर रही है बड़ी मर्यादा से बैठ गई है पलकें जुकी है उसके बाद बीबा की बीधी सुनुए है मुनी की आग्या से गणपती का पूजन किया लेकिन तुरसिदास जी ने साथ में लिख दिया कोई संसय मत करना निभाई माता पिता के बीवा में बेटा कहां से आया गणपती एक नाम नहीं एक गणपती एक पद है जैसे राष्टपती ऐसे गणपती उस समय गणपती के पद पर भगवान नाराइन थे निर्गुण निराकार जो सुपारी का गणेस बनाते हैं निराकार भगवान वो गणपती तो गणपती का पूजन किया है बिवा की बिधिस शुरू हुई है फिर राजा हिमाचल बेटी का हाथ भगवान संकर के हाथ में पानी ग्रहन संसकार होता है पानी ग्रहन जब कीन महेशा यहर से कब सकल सुझेशा पानी ग्रहन संसकार हुआ है फिर इसके बाद में बराजा भोजन करने को बैठती जिसको सजन गोट कहते है करन कलेवा संकर आए भूत प्रेत संगलाए बगल में बैठे सूक सनी चर पूरे सपेट भुलाए तो बराजा भोजन करती है और वो तो बराजा में एक तमासा हो गया कि भोजन से पहले पत्तल लगाने का समय आया ना तो जो पत्तल लेकर खड़ा वो आदमी आगे नहीं बढ़ता तो हिमाचल ने का भाया बहुत देर हो गई जल्दी से पत्तल लगाओ उस आदमी ने का ये काम मेरे से नहीं दूसरे से करवा लो क्यों जमेला है क्या किसी के मुँ है ये नहीं तो खाएगा कैसे पत्तल लगाओं की नहीं लगाओं और किसी के चार मुँ है किसी के पांच मुँ है तो पत्तल कितनी लगाओं कोई बैठा इधर है मुँ उधर है तो पत्तल कि इधर लगाओं संकर जी से कहा प्रार्थना करके भोले ना बरात कुर्थिक करो संकर जी बोले सुनो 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 बरातियों सुनो एक जरूरी सुचे ना हम सब बरातिय हैं साथ आज तो इने सब सिव हम को सब को समझा रहे हैं मैं भी आपके साथ जिसके पास जो चीज ज़ादा हो वो बांट देनी चाहिए और देनी किसको चाहिए जिसके पास नहीं है जिसके पास है उसको देने से कोई फाइदा नहीं है आप दान भी करते हैं तो पाखंडियों को करते हैं जिनके अर्बों खर्बों रूपिय पहले से पढ़ें उनको आप दान करते हैं आपके दान के कोई कीमत आप मेरे रहां तो कथा में जब चड़ावा होता था तब मैं कहता था कि आप एक धोती चड़ा दोगे तो मैं उसको रख दूँगा घर में कब नंबर आएगा उस धोती को पहनने का ये धोती कोई ऐसे आदमी को दो जिसके पहनने को नहीं है अभी दो अभी कल्यान हो अभी आसिरवाद मिलेगा हम तो पहनेंगे तब मिलेगा उसको अभी वो हम करते नहीं मैं मानता हूँ इस बात को कि ब्राम्मनों को भोजन कराना धर्म है लेकिन मैं साथ में ये भी जानता हूँ हजार ब्राम्मनों के भोजन कराने का जो पुन्य है आपने हजार ब्राम्मनों को भोजन कराना है वो बेवस्ता हो नहीं रही है एक कोई ऐसा व्यक्ति वो चाहे ब्रामण में किसी जाती का किसी धर्म का कोई व्यक्ति एकदम चांडाल क्यों नहीं हो बदमास हो खोटा हो लेकिन भूख के कारण उसके प्रान तरफ रहे अभी निकल जाएंगे एसे कोई एक व्यक्ति को अभी अभी भोजन नहीं मिले तो मरेगा ऐसा कोई आदमी आप उसको भोजन करा दो हजार ब्रामणों के भोजन कराने का पुन्य आपको अभी अभी लेकिन वो आप कराओगे नहीं मैं जानता हूं इस बात को कहता तो हूं मैं तो कहता हूं एक पत्थर फैंक देता हूं किसी को लग जाए तो मारबाड़ी मासामे का चाननों हो जावे हम एक जगा कदा कर रहे थे तो लोग नहीं नहीं प्रसाद वो उसमें बांटे तो नो का अदमी मेरे को प्रसाद लगाना है उन्होंने कमेटी ने मना कर दिया मेरे तक उसने वो अपनी वो लगाई मेरे से बोला कि मेरा प्रसाद होना ही चाहिए तो मैंने का आप किसी गरीबों को ये उतने पैसे का गरीबों को बोले उतना ग्यान तो हमको भी है ये मज़ा है लोग अच्छी बात मानने को तैयार नहीं आप मानते भी वही है जो आपने सोच रखा है राम सुगदाजी महराज कहते थे आपने ग्यान कोनी दूसरे की मानन कोनी भी को कल्यान कदे ही को नहीं हो सब्सक्राइब जिसमें अपने में समझ नहीं है और कोई समझदार आदमी कहता उसको मानता नहीं उसका सुधार कौन करे भगवान भी नहीं सुधार करे तो फिर जिसके दस सीर है वो एक सीर रखे नो सीर उनको दे दे दसों का काम चले और दस सीर एक आदमी रखेगा तो रावन हो जाएगा हर साल लोग जलाएंगे यह रावन दहन के तो बता नहीं मेरे तो आस्तर दिमाग में नहीं आया क्यों जलाते हैं लोग हम एक बार हमार कंटक से कथा करके गए उस दिन वह रावन दहन था तो लोग जगए जगए रावन जला रहे मैं वहां पहुँचा तो क्या गुरू जी देर होगी माना क्या और रहे रावन जला रावन देन तो हमने कहा रावन तुम्हारा कुछ लगता था क्या बहुला हमारा क्यों लगेगा हमने का जलाते तो वो हैं जिसके घर का मर जाए रावन हमारा कुछ लगता है क्या क्यूं जलाते है कभी किसी ने क्या पता नहीं क्या परमपर कब मर मरा गया रावन हर साल जलाते है अज़ा ठीक जला दिया तो फिर उसका भंडारा करो तुमने जलाया तो भंडारा भी करना चाहिए यह पता नहीं क्या कूरी थी किस ने चला दी क्या रावण मर मरा गया जाब क्या ए रावण को तो आप जला दो मार दो लेकिन शाब सिव भक्त रावण नहीं मरेगा वो अमर है आज भी जब कोई जटातवी गलत जवला प्रवाह पावी थस जलेव लंबि लंबितां भुजंग तुंग मालिकां दमद दमद मद मीनाद वट मर्वय कार चन्द तंडवंबं तनों तुने ए तुनां तुने शिव शिव तंडव गाता है शाब वो कभी रावण मरा नहीं आज भी कोई सिव भक्त कोई संस्कृत का जानकार जब मंदिर में सिव तांडों गाता है तो रावन रगट होगा तो इस प्रकार से बड़ा आनंद हो रहा है बड़ात भोजन करने वैठी है सब ठीक हो गए पत्तल लगाई है बड़ात भोजन करती है तो सक्षियां गीत गाती है ठाने किस भी धिगावां गाड़ी सिव जी एक लाजी ठाने किस भी धिगावां गाड़ी सिव जी एक लाजी ठारे भाई ना भो जाई और ठारे चाची नहीं है ताई ठारे चाची नहीं रेताई ठारे बहन नहीं माजाई सिव जी एक लाजी ठारे बहन नहीं माजाई सिव जी एक लाजी ठारे भुआ नहीं है मोसी ठारे भुआ नहीं है मोसी ठारे ना कोई पास पडोसी ठारे ना कोई पास पडोसी ठाने भजा सरब सुख होसी सिव जी एक लाजी ठारे भजा सदा सिव जी एक लाजी ठारे नानी नहीं है नाना ठारे सब दिन एक समाना ठे दो करो राम रसपाना सिव जी एक लाजी ठे दो करो राम रसपाना सिव जी एक लाजी बरात भोजन करती है बहुत दहेज दिया है संकर जी ने मांगा नहीं लेकिन अपनी परंपरा वह है दाईजे दियो बगभाति पुनिखर जोरेहिम भूखर कह और कादे हु पूरण काम संकर चरण पंकज गई रहू अगवान संकर के सामने बहुत दहिज दे करके पूरन काम है मैं आपको क्या दे सकता हूँ देने की सार्थक्ता यही है बहुत दे करके यह कहे मैं कुछ नहीं दे सकता तब उसका देना सफल है कोई थोड़ा भी दे तो कय बहुत दिया आज वो दोनों परंपरा घडबड़ा गई है कितना ही दे दो लेने वाला कहता है कुछ नहीं दिया और देने वाला थोड़ा सा दे कर कहता है मैंने दिया कोई देगा सफल नहीं हो रही है रामायन सब सिखाती है जाब इसमें ब्यापार की नीती भी है राजनीती भी है प्रीती भी है नीती प्रीती परमारत स्वारत क्या नहीं है रामायन अब बिदाई का समय आ गया बेटी बिदाई का समय है बेटी को नारी धर्म की शिक्षा दे रही है माँ बेटी तेरे भाग्य में सासु नहीं है ससुर नहीं देवर नहीं जेट नहीं केवल भगवान संकर है इनकी सेवा खुब करना करें सदा संकर पद पूजा स्री राम जय राम जय जय राम आरी धरम पति देवन जूजा स्री राम जय राम जय जय राम एकत्व धिस्री जी नारी जग माही स्री राम जय राम जय जय राम परा दीन सपने हुँ सुखना ही स्री राम जय राम जय जय राम बेटी सदां सब दें पती के चरणों की पूजा सदां करना क्योंकि नारी का यही धर्म है नारी को कहीं यदि वो अपने परिवार की सेवा करे तो उसको मंदिर में कथा में कहीं आने जाने की आवजशक्ता नहीं है उसका वोई धर्म है घर में कोई अतीति आए उसकी सेवा नहीं करे और कहीं मैं तो कथा में जाओं वो धर्म नहीं बताया है तो कुछ धर्म के परिवार के कुछ नियम बताए इस आस्तर में और माता रो पड़ी बेटी नारी का जीवन सदा पराधिन है जब छोटी होती है तो माता पिता के आधिन बड़ी हो जाए पती के आधिन बुड़ी हो जाए बेटों के आधिन रहना पड़ता है और पराधिन को सपने में भी सुख नहीं होता है लेकिन एक नारी ऐसी महिमा है जो पराधिनिता में सुख मानती है कोई कोई बच्ची ये चाहेगी कि मेरा बाप मर जाए और मैं स्वतंत्र हो जाऊं वो चाहेगी मेरे माबाप सही रहें भजे मेरे उपर वो नियंत्रन रखे उस नियंत्रन को सुख मानती है बंधन को सुख मानती है बंधन को स्विकार करती है ये बिडंबना नारी के हिर्दे की भगवान ने बनाई है उसके बाद बेटी को भीदा करते हैं माता पिताएं हाथ जोड़ करके राजा ही माचल नाथ उमामम प्रान समय ग्रीह किंकरी करे ख्राम हुसा कले अपराद ने कोई प्रसन ने हमारे अपरादों को क्षमा करिए पारवती हमको प्रानों से प्रीय है इसको आप अपने घर की दासी बनाईए ऐसा कहकर के बेटी को भीदा करते हैं राजा ही माचल रो पढ़ते हैं बेटी भीदाई का समय बड़ा कारूनिक होता राजा हिमाचल रोए, राजा जनक रोए कितनों ही समर्थ आदमी क्यों न हो बेटी को विदा करता है तो रोता है अब भगवान संकर कैलास आ गए है राजा हिमाचल घर में आए, घर आए, महमानों को विदा दी है और संकर भगवान जब कैलास में आ गए तो सारे देवता भगवान संकर और पार्वती जी को प्रणाम करके अपने अपने धाम को चले गए तुलसिदास जी कहते हैं जगत मात पितो संभु भवानी स्री राम जै राम जै जै राम एही सिंगार न कहा हूं बखानी स्री राम जै राम जै जै राम ए तब जन में हूं खट बदन कुमारा सीराम जयराम जय जयराम तारक एसुर समर जय ही मारा सीराम जयराम जय जयराम मैं उनके सरिंगार का वर्लन कैसे करूँ वो तो जगत के माता पिता है बहुत समय बीद गया फिर पार्वती जी ने एक उत्र को जनम दिया जिसका नाम स्वामी कार्ति के छैमुवाला बड़ी बिलक्षन उनकी कथा जनम तु स्वामी कार्ति देवताओं के सेना पती बने तारका सुर्राक्षस का उन्होंने बद कर दिया है सिव चरित्र को विराम करते हुए तुलसिदास जी बोले यह है ओ मासंभु बिवाह जे नर नारिका ही जिगावही कल्यान का जे दिवाह मंगल सरवदा सुख पावजी बगवान महादेव और पार्वती की बिवा की कथा जो सुनेंगे और गाएंगे उनके घर में बिवा अदि मंगल कारी होंगे और सदा सुख मिलेगा ऐसा आसिरवाद दिया अरे भगवान महादेव का चरित्र तो समुद्र जैसा है कौन कभी उसका पार पाएगा तुलसी दास जी कहते हैं मैं तो मतिमंद गवार हूँ जब देखो शिव का बिवा हो गया यह बहुत समझने की बात है किवल कथा नहीं है इसका अंतरंग भाव समझने से ज़्यादा लाब होता है कल मैंने आपके सामने निवेदन किया कि स्यू विश्वास है और पारवती स्रद्धा है जब स्रद्धा विश्वास का मिलन होता है तो दो पुत्रों का जन्म होता है पहले पुत्र का नाम कार्तिक पुलसिदास जी यहां पुरुसार्थ कहते हैं उसको स्रद्धा विश्वास वाला आदमी परिस्रम बहुत करेगा काम करेगा वो हराम का कभी नहीं खाना पसंद करेगा कई लोग एक आदमी मेरे को कथा में मिला महराज मैंने का आप क्या काम करते हैं बोले कुछ नहीं करते क्यों बोले अजगर करे ना चातरी पंचे करे ने का तो मैं उसको बोला नहीं क्यों कि कस्थ हो जाए लेकिन मैं मन में सोचा तू अजगर है क्या कि तू पक्षी है भगवान ने मनुष्य बनाया है तो पुरुशार्थ करना चाहिए अरे जाव हम कुछ ले दे नहीं वो बात अलग किये लेकिन हम कम पुरुशार्थ करते हैं अब कलपना तो करो ये चार-चार घंटे इतना चिलाना और वो भी एक आसन से हिलना नहीं जाए ये पुरुशार्थ कम है जो आप से लाखो लाखो करोडो ले जाते हैं वो कैसे आपको डिजाइन की कता सुनाते है सोचिए और बीच में मीजिक बज़ेगा बीच में ये होगा है ने तना साथ टाइम पर कोई महरा जाता है क्या सोचिए तो सरी पर आप लोगों की समझ में एक चीज बैठ गई कि जो चीज महंगी है वो बढ़िया है सस्ती है वो खराब है और हमारी वाली तो फ्री की है तब बेकार है आरती के पैसे भी नहीं चड़ाने ये ये मारवड़ी लोग गजब है साब ये मारवड़ी पटी है नहीं राजिस्तान में कथा करने जाएं महराज लेवे को नहीं तो काम कही है चला है तो साब तू चला तू मेरे घर में आके पूछना कही है चला है तेरो कही है चला है तू कहीं नोकरी करता तो तेरा काम चलता है हम सरकार की नोकर करते हैं हम दूसरों का काम चला सकते हैं हमारा कौन कहे एक आदमी कहता था आगए से कौने ले पीछे से लेवे तो पहले तो दुख हुआ फिर मैं बोला ठीक राइट राइट पीछे जे ये काली ये जाब जाय काली कलकते वाली तेरा बचन नाएक खाली चूमंतर काली का जाब जाब विल्कुल जा मजद रहो ना कोई ये कथा कोई भागिसे ही मिलती पुरुशार्थ करो हम पुरुशार्थ ये आपको ऐसान करने के लिए नहीं लेकिन पुरुशार्थ करते हैं कई कई बार तो बिना कथा कि आके समालते हैं ब्यासर गदी ठीक है कि कल कुछ लोगों ने देखा फिर आया मैं माईक ठीक नहीं था संतोस नहीं हो तो आना पड़ा ये हमारी उरुशार्थ है जो भगवान के प्रती सच्चा सरद्धा विश्वास का हाँ हम उसमें दोखा भी हो सकता है अब हमको कई लोग हमारे कहते हैं गुरुजी आप जल्दी विश्वास कर लेते हैं फिर दोखा हो जाता तो करें क्या हम विश्वास के पुजारी हैं बताओ हम जी रहें विश्वास से विश्वास स्रद्धा लवा लब भरिये इसलिए पुरुष्वार्थ में कमी नहीं है इसलिए आप यदि स्रद्धा विश्वास को मानते हो खुब परिश्रम करो कुछ नहीं बिगड़ेगा शरीर एकदम स्वस्थ रहेगा ज्यादा वो पड़े पड़े रहोगे नहीं खाओगे और पड़े रहोगे तो बिमार हो जाओगे पर परिश्रम करो खुब राजु को देखो न मस्दिजा पुर्शार्थ करो सुवे उठे तब से ले करके खुब पुर्शार्थ करो किसी का काम करो करो बेकार में बैटे मत रहा हमको क्या लेना हमको ऐसा नहीं जाओ तो कार्तिक पुरसार्थ ध्यान देना पुरसाथ करोगे तब दूसरे बेटे का नाम गणे से वो ग्यान है ग्यान सस्ता नहीं है पहले पुरसार्थ करोगे तब हम तो कुछ है नहीं बस किताब पढ़ ली फलाने महराज क्या आ गए बस ग्यान खाक हो गया तेरे को ग्यान तुम अभिमान कोई ग्यान समझो तो कोई क्या कर सकता है कई लोग अपने अभिमान कोई ग्यान समझते हैं तो धोके में अपने आप के साथ दोका करते हैं दूसरे के साथ नहीं तो ऐसा ये सिवचरित्र को भी राम दिया है फिर पारवती जी ग्रहस्त जो धर्म है उसका वो बताया देखो बेटों का जन्म हो गया अब क्या करें अब पति पत्नी को भगवान के प्रति लगना तो पारवती जी राम कथा के बारे में वो प्रश्न करती है संकर भगवान से लेकिन हम माता जी के चरणों में बारंबार प्रणाम करें माता जी प्रश्न आप कल तीन बजे करें तो बढ़िया है हमको आगे एक मर्यादा है समय से बंदे लोग हैं नहीं मस्ती तो है भी एक minute इनको और उसास्त्री जी भी बोले भई लाटा जी के लिए हम समय में नहीं बांदेंगे वो जितना चाहें तो मैंने दो भजन गा के महराज जी के और हाद जोड़ के का कि इन्हों ने तो समय में नहीं बांदा है लेकिन आपने मुझे मरियादा में बांद रखा है इसलिए मैं मरियादा का उलंगन नहीं चलूँगा नहीं साम हम तो जुम्मा गाते थे रात में दस बज़े से पैर मुड़ के बैठे तो सुबह चार आज भी कोई बैठक में वो बाजी लगाए ना तो बारा घंटा कथा कर देंगे हाँ रंगवाजी तो यह नहीं करेंगे आप चिंता ताली उली मत बजाओ कोई में बजाओ कोई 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 बिढ़ जाए कि हम हम ऐसा बैठ सकते हैं हम निजामाबाद गए खलाने कथा बाचा कितनी देर बैठे हो मैं कर रेंड़ दे मेरे समत बीड़ते हो हम कई गाटों का पानी पी कर आए ऐसे जन्म प्राकटि का आनंद लेंगे और अभी आईए एक दो बार भगवान का नाम ले ले फिर संक्षित रामाइड बांके बिहारी जै होती हारी बांके बिहारी जै होती हारी ये स्री बिंदाबं राधे राधे बरसाने में राधे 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 हाई, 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 हाई हाई ही अवग दियर ही जै जै स्री रादे जै जै स्री रादे निकाले संख्शिक्तरामन और पाठ करूँ जै सिया राम जै